हेलो एवरीवन, आज हम economics के व्यष्टि अर्थशास्त्र क्लास ट्वेल्व के चैप्टर छः, जो कि व्यष्टि अर्थशास्त्र का आखिरी चैप्टर है, के क्वेश्चन आंसर लेके आए हैं। ये UPSC, SSC, state PSC, railway, banking और यूपी बोर्ड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेसन का नाम है प्रतिस्पर्धा रहित बाजार, इसके प्रश्नोत्तर हैं। तो चलते हैं हम व्यष्टि अर्थशास्त्र के एनसीईआरटी में से जो रिलेटेड क्वेश्चन आंसर हैं वो लेकर। लेसन का नाम है प्रतिस्पर्धा रहित बाजार। पाठ छः है प्रतिस्पर्धा रहित बाजार। पहले क्वेश्चन वन है, मांग वक्र का आकार क्या होगा ताकि कुल संप्राप्ति वक्र ए मूल बिंदु से होकर गुजरती हुई धनात्मक प्रवणता वाली सरल रेखा हो और बी समस्तरीय रेखा हो। आंसर है ए का, जब टी आर टोटल रेवेन्यू वक्र से गुजरती हुई एक धनात्मक प्रवणता वाली सरल रेखा हो तो मांग वक्र अर्थात ए आर वक्र एक क्षैतिज रेखा होगा। बी में जो पूछा गया था कि समस्तरीय रेखा हो तो ये संभव नहीं है जब तक ए आर बराबर जीरो ना हो और ए आर बराबर कीमत बराबर शून्य नहीं हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दी गई सारणी से कुल संप्राप्ति, मांग वक्र और मांग की कीमत लोच की गणना कीजिए। तो मात्रा एक से लेकर नौ तक दी गई हो, दूसरे में समान संप्राप्ति दी गई है, पहले में डैश है, दूसरे में छः, नेक्स्ट में दो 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 ज़ीरो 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 माइनस फाइव है और पहले में ये आपका लास्ट में दस लिखा हुआ है, सी थर्ड कॉलम इसको बढ़ा दिया गया है तो सीमांत प्राप्ति का ही कॉलम है ये दस है ना, तो पहले कॉलम में ये दस है। तो चलते हैं इसके सॉल्यूशन पे। तो अब जो कि चार्ट आपको दिया गया था, पहला कॉलम दूसरा कॉलम, तो वो तो है ही है इसमें, है ना। आ, मात्रा दिया था, फिर सीमांत संप्राप्ति दी गई थी, तो हम कुल संप्राप्ति निकालते हैं कि कुल संप्राप्ति क्या होगी। तो पहले में तो दस हो जाएगा और दूसरे में क्या होगा, सेकंड वाले से छः हम दस में जोड़ देंगे सोलह हो जाएगा। फिर सोलह में दो जोड़ेंगे, जैसे संचयी बारंबारता बनाते हैं, सोलह में दो जोड़ेंगे तो अठारह हो जाएगा, अठारह में दो जोड़ेंगे तो बीस, बीस में दो जोड़ेंगे तो बाईस, बाईस में ज़ीरो जोड़ेंगे बाईस, फिर बाईस में ज़ीरो जोड़ेंगे बाईस, फिर बाईस में ज़ीरो जोड़ेंगे तो बाईस आएगा, फिर बाईस में से माइनस पाँच घटाएंगे तो सत्रह। तो ये कुल संप्राप्ति हो गई। औसत संप्राप्ति निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि जो कुल संप्राप्ति वाला थर्ड कॉलम है उसमें पहले वाले कॉलम में जो डिजिट लिखा है उससे डिवाइड कर देंगे, यानी दस बटे एक बराबर दस आएगा। इसी प्रकार सोलह बटे दो बराबर आठ आएगा। तो ये हम सारा कुछ निकाल लेंगे इस तरीके से।
अब हम प्रतिशत विधि से इसकी मांग की लोच की गणना करते हैं। तो ई डी पी बराबर होता है P upon Q into delta Q upon delta P. P price है, क्यू क्वांटिटी है और क्वांटिटी में अंतर डेल्टा क्यू है और प्राइस में अंतर डेल्टा पी है। तो कीमत दस पर क्या हो जाएगा, सबकी वैल्यू रखने पे दस बटे एक इंटू एक बटे दो बराबर पाँच आएगा। कीमत आठ पे क्या हो जाएगा, आठ बटे दो इंटू एक बटे दो रखेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा दो। कीमत छः पे इसी तरह वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, कीमत छः पे जो इसकी वैल्यू है वो दो है। कीमत पाँच पे इसकी वैल्यू पाँच बटे चार into one upon zero point six, तो ये टू पॉइंट ज़ीरो नाइन आ जाएगा। इसी तरह कीमत चार पे चार दशमलव चार पे निकालेंगे, फिर कीमत तीन दशमलव छः छः पे निकालेंगे, इसी प्रकार अंत तक हम निकालते जाएंगे। तो कुल व्यय विधि द्वारा संप्राप्ति बराबर कुल व्यय हो जाएगा। अतः इकाई एक से पाँच तक कीमत कम होने पर कुल व्यय बढ़ रहा है, अतः छः से ज़ीरो तक कीमत कम होने पर कुल व्यय समान है, अतः ई डी पी बराबर एक। इकाई ए पे कीमत घटने से कुल व्यय घट रहा है, अतः E D P is less than one. जब मांग वक्र लोचदार हो तो सीमांत संप्राप्ति का मूल्य क्या होगा? आंसर, यदि मांग वक्र लोचदार हो तो सीमांत संप्राप्ति धनात्मक होगी। जब तक E D P is greater than one तो सीमांत संप्राप्ति धनात्मक होती है। जब ई डी पी बराबर ज़ीरो, मांग की लोच ज़ीरो होती है तो सीमांत प्राप्ति शून्य होती है, और जब E D P less than one तो सीमांत संप्राप्ति ऋणात्मक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस स्थिति में सीमांत संप्राप्ति वक्र के आकार पर टिप्पणी कीजिए जिसमें कुल संप्राप्ति वक्र ए धनात्मक प्रवणता वाली सरल रेखा हो, दूसरा समस्तरीय सरल रेखा हो। आंसर है, जब कुल संप्राप्ति वक्र अक्ष केंद्र से गुजरती हुई एक धनात्मक ढलान वाली सरल रेखा है तो सीमांत संप्राप्ति वक्र एक्स अक्ष के समांतर क्षैतिज सरल रेखा होगी। और सेकंड में समस्तरीय सरल रेखा हो में तो जब कुल संप्राप्ति वक्र एक समस्तरीय सरल रेखा है तो सीमांत संप्राप्ति वक्र एक्स अक्ष को स्पर्श करेगा, यानी M R marginal revenue zero होगा, क्योंकि टी आर बराबर C M R, T R बराबर जीरो, एम आर बराबर जीरो है। पांचवा है, निर्गत के उत्तम अल्पकाल में यदि घाटा हो तो क्या अल्पकाल में एकाधिकार फर्म उत्पादन को जारी रखेगी? आंसर है, जब कुल हानि घाटा कुल स्थिर लागत से कम है फर्म उत्पादन जारी रखेगी, परंतु यदि कुल स्थिर लागत से अधिक है तो उत्पादन बंद कर देगी। क्वेश्चन से है, एकाधिकारी प्रतिस्पर्धा में किसी फर्म की मांग वक्र की प्रवणता ऋणात्मक क्यों होती है? बहुत इंपॉर्टेंट है, व्याख्या कीजिए। आंसर है, एकाधिकारी प्रतिस्पर्धा में किसी फर्म की मांग वक्र की प्रवणता ऋणात्मक होती है क्योंकि पहला, मांग के नियम के अनुसार उत्पादक अपने उत्पाद की कीमत कम करके ही उसकी अधिक मात्रा बेच सकता है। दूसरा है, बाजार में वस्तु के निकट प्रतिस्थापन वस्तुएं उपलब्ध होती हैं।
क्वेश्चन सेवन है, एकाधिकारी प्रतिस्पर्धा में दीर्घकाल के लिए किसी फर्म का संतुलन शून्य लाभ पर होने पर का क्या कारण है? आंसर है, एकाधिकारी प्रतिस्पर्धा बाजार में नए फर्मों का निर्बाध रूप से प्रवेश होता है। यदि उद्योग में फर्म अल्पकाल में धनात्मक लाभ प्राप्त कर रहा हो तो इससे कई नई फर्में उद्योग में प्रवेश के लिए आकर्षित होंगी। ये तब होगा जब तक लाभ शून्य ना हो जाए। इसके विपरीत यदि अल्पकाल में फर्मों को घाटा हो रहा है तो कुछ फर्में उत्पादन कर देंगी और फर्मों का बाजार से बहिर्गमन होगा। पूर्ति में कमी के कारण संतुलन कीमत बढ़ेगी और ये तब तक होगा जब तक लाभ शून्य ना हो जाए। आठवां, तीन विभिन्न विधियों की सूची बनाई जिसमें अल्पकाधि अल्पाधिकारी फर्म व्यवहार कर सकता है। आंसर एक, अल्प अल्पाधिकारी फर्म तीन विधियों से व्यवहार कर सकती है। पहला, अल्पाधिकारी फर्में आपस में साठगांठ करके ये निर्णय ले सकती हैं कि वे एक दूसरे से प्रतिस्पर्धा यानी कंपटीशन नहीं करेंगी। इस प्रकार वे फर्में बाजार का उचित बंटवारा कर लेंगी और प्रत्येक फर्म अपने अपने बाजार में एकाधिकारी फर्म की तरह व्यवहार करेगी। सेकंड, अल्पाधिकारी फर्में ये निर्णय ले सकती हैं कि लाभ को अधिक करने के लिए वे उस वस्तु की कितनी मात्रा का उत्पादन करें। इससे उनकी वस्तु की मात्रा की पूर्ति अन्य फर्मों को प्रभावित नहीं करेगी। तीसरा है, अल्पाधिकारी फर्में वस्तु अनम्य कीमत प्राइस रिजिडिटी की नीति भी अपना सकती हैं। इसके अंतर्गत मांग में परिवर्तन के फलस्वरूप कीमत में परिवर्तन नहीं होगा। क्वेश्चन नाइन है, आय अनम्य कीमत का क्या अभिप्राय है? अल्पाधिकार के व्यवहार से इस प्रकार का निष्कर्ष कैसे निकाल सकता है? आंसर है, अनम्य कीमत का अभिप्राय है कि अल्पाधिकार बाजार में फर्में वस्तु की कीमत में परिवर्तन नहीं करेंगी। अनम्य कीमत नीति के अंतर्गत अल्पाधिकारी फर्मों का मांग में परिवर्तन के फलस्वरूप बाजार कीमत में निर्बाध संचालन नहीं होता है। इसका कारण ये है कि किसी भी फर्म द्वारा प्रारंभ की गई कीमत में परिवर्तन के प्रति अल्पाधिकारी फर्म प्रतिक्रिया व्यक्त करती है। यदि यह क्रिया प्रारंभ की हो गई हो तो इसके कीमत युद्ध आरंभ हो सकता है, जिससे सभी को हानि होगी। इस प्रकार इस लेसन का प्रतिस्पर्धा रहित बाजार के नोट्स आपको हमने बता दिए हैं। पूरा लेसन इस नोट्स में कवर हो गया है और नोट्स नहीं सॉरी क्वेश्चन आंसर इसके सारे कवर हो गए हैं। इसके अलावा जो एमसीक्यू हम डाल रहे हैं उसमें भी डेली जो है आपका रात के आठ बजे एमसीक्यू डाला जाता है, वो सभी लेसन से रिलेटेड हैं, तो उसको ज़रूर देखिएगा। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा।